राजस्थान के बाड मेर जिले से बहुत ही हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है जहां पत्नी ने शादी के छे महीने बाद ही पती के लिंग पर नुखीली चीज से हमला बोल दिया। दूसरी शादी करने की चाहत में पत्नी ने सोते हुए पती का प्राइवेट पार्ट काटने की कोशिश कर धायल कर दिया। अचानक हमले से पती जाग गया और दर्थ के मारे जोर जोर से चल्लाने लगा। मामला बाड मेर जिले के धोरी मनना भली सर गाव का है। महिला की शादी आटासाटा में हुई थी। पती का प्राइवेट पार्ट काटने की कोशिश का यह मामला एक अक्टूबर का है। पीडित पती ने मंगलवार को पुलीस में मामला दर्थ कराया है। इससे पहले मामले को सुलजाने के लिए करीब एक महिने तक दोनों पक्षों में सामाजिक स्कर पर पंचायत चलती रही। शिकायप मिलने पर पुलीस ने पीडित युवक गोराराम का मेडिकल कराया। मेडिकल रिपोर्ट के अनुसार फिलहाल उसका घाव भर चुका है। पुलीस उसकी पत्नी से पूछताच कर रही है। पुलीस का एसपी के जरिये युवक की रिपोर्ट मिली थी। उसमें बताया उसकी शादी छे माह पहले कानू देवी से हुई थी। वह सनावरा बाडमेर की रहने वाली है। गोरारा किसान है। घटना की रात को खेट में बनी धानी में सो रहा था। पत्नी भी साथ थी। वह फोन पर बहन और बहनोई से बात कर रही थी। इसको लेकर दोनों में बहस हो गए। थोड़ी देर बाद पती सो गया। इसके बाद रात में सोने के दौरान उसकी पत्नी ने उसके प्राइवेट पार पर ब्लेड से हमला दिया। गोमाराम दर्द से चीक उठा। परिवार के अन्य सदस्य भी जाग गये। किसी तरह से उसे संभाला, अगले दिन सुभा उसे प्राइवेट हॉस्पिटल लेकर गए। उसका इलाज कराया। गनीमत रही की कच ज्यादा गहरा नहीं लगा था। इसके बाद करीब एक माह तक सामाजिक स्तर पर डोनों परिवारों में पंच-पंचायती भी चली। इस दौरान घर में रिष्टिदार की देथ भी हो गई थी। फिर परिवार उसमें लग गया था। लेकिन आखिरकार अब मामला थाने तक पहुँच गया। स्पी को पेश की रिपोर्ट में पीडित ने बताया की हमले के बाद पत्नी से पूछा की तू ने ऐसा क्यों किया। इस पर उसने बताया की बहन और जीजा ने उससे कहा था की तू पती का प्राइवेट पार्ट काट दे। तब हो नामर्ध हो जाएगा। फिर तेरा उससे तलाक हो जाएगा। फिर तेरी शादी तेरी पंसत के लड़के से हो जाएगी। उधर पीडित की पत्मी ने घटना के पांच दिन बाद 6 अक्टूबर को पती और ससुराल वालों के खिलाफ महिला थाने में दहेज प्रताडना व मारपीट का मामला दर्ज करा दिया था। फिर वहाँ घर छोड़कर माई के चली गई। गोगाराम और उसके बहन की शादी आटे साटे में हुई थी। बहन पुषपा की शादी गोमाराम की पत्नी कानुदेवी के भाई लाखाराम के साथ हुई थी। पीडित व पीडित की बहन का ससुराल गाव के सनावरा में है। पुलीस ने बताया कि घटना वाली रात बहन जेठी और उसके पती हुकमाराम का कॉल आया था